ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है और ये थोड़ा सा इजी है जो आज मैं कर देता हूँ, क्योंकि हमेशा मैं क्या करता हूँ टफ वाले मैं लेता हूँ, आज थोड़ा टफ आप ले लो, ठीक है। तो देखिएगा हम थोड़ा इजी क्वेश्चन करेंगे आज। तो यहाँ पे नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन है अपने पास, क्या है टू एक्स स्क्वायर और माइनस का क्या है टू वाई स्क्वायर और ये कितना आएगा एक्स इक्वल टू टेन। अब यहाँ से पहले तो इनको क्या करो आप टू टू यानी कि एक्स यानी कि स्क्वायर से क्या कर दो, इनको फ्री कर दो। यहाँ पे शायद प्लस ही होगा क्योंकि कभी भी वाई स्क्वायर कभी माइनस में तो आएगा ही नहीं, ये तो कंफर्म बात है। तो यहाँ से ये प्लस होगा और ये देखिएगा कि वाई स्क्वायर और यहाँ से क्या आएगा माइनस एक्स बाई टू, ये आया। अब आप देखिएगा कि ये यहाँ पे एक्स की टर्म ही है और कुछ भी नहीं है, तो यहाँ से एक्स स्क्वायर और ये आएगा एक्स बाई टू। क्या आपको जो परफेक्ट स्क्वायर बनाने का जो मेथड आता है वो आता है क्या, या भूल चुके हो? अभी टेंथ में सीख के आए हो ना कि root by the perfect square method, हाँ तो वो ये यहाँ पे लगने वाला है। या तो आप वो देख लीजिए कि क्योंकि एक्स स्क्वायर इसको क्या करा दीजिए ऊपर और नीचे टू से मल्टीप्लाई करा दीजिए, तो ये टू इंटू टू और यहाँ से देखिएगा ये। अब जैसे आप यहाँ पे देखोगे एक्स स्क्वायर माइनस का ये, तो यहाँ पे b की वैल्यू आपके सामने कितनी है, तो यहाँ पे देखिएगा x तो अपने पास है ही है और b कितना है अपने पास, वो है वन बाई फोर ये, और ये आएगा वाई स्क्वायर। अब जैसे क्या करोगे टू वन बाई फोर और यहाँ से क्या आएगा एक्स, और जैसे अपने घर से क्या दोगे आप इसको वन बाई फोर का होल स्क्वायर दोगे और माइनस का क्या दोगे वन बाई फोर का होल स्क्वायर और प्लस क्या आएगा अपने पास में वाई ये। अब अपने घर से दिए हो तो देखिएगा कि यहाँ पे a minus B का होल स्क्वायर बनेगा तो x और ये माइनस का वन बाई फोर का होल स्क्वायर। समझ में आ रहा है ना? ये देखिएगा कि a का होल स्क्वायर माइनस का टू ए बी प्लस का b का होल स्क्वायर। ये बातें अब आपको आनी चाहिए क्योंकि आप टेंथ पढ़ के आए हो और वहाँ पे a minus B का क्या है, बट ये देखो कि ये बन कैसे रहा है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट कहानी है यहाँ पे। इस कहानी का जो नया ट्विस्ट है वो है क्योंकि दिखेगा नहीं कि हो क्या रहा है, लेकिन वही हमें देखना है। और यहाँ पे देखिएगा अपने पास जो y है तो आप y को क्या लिख सकते हो, y minus zero का होल स्क्वायर लिख सकते हो और इसको आप इधर लिख सकते हो, इधर उचका दो, इसको उचका दिया तो उचकाने पे देखिएगा अब इसका देखिए कंपैरिजन कर लो, Comparing from equation, comparing from equation कौन सी है अपने पास, x माइनस एच का होल स्क्वायर प्लस का y माइनस के का whole square equal to R का होल स्क्वायर, ठीक है, आर का होल स्क्वायर। तो यहाँ से जैसे ही आप कंपैरिजन कराओगे तो h इक्वल टू तो आएगा प्लस का वन बाई फोर, और यहाँ पे देखिएगा k इक्वल टू ज़ीरो, और यहाँ पे क्या आएगा r इक्वल टू क्या आएगा वन बाई फोर। ये अपने पास क्या होंगे, आंसर्स होंगे। तो यहाँ से सेंटर कितना है, सेंटर सी, वो आएगा वन बाई फोर और ये आएगा ज़ीरो, और यहाँ पे देखिएगा कि r इक्वल टू क्या आएगा वन बाई फोर, और ये अपने पास आंसर है।